नमस्कार दोस्तों, मैं आपका maths mentor Akash SGI competition classes पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे और आपकी प्रिपरेशन बढ़िया तरीके से चल रही होगी। Hope so you all are okay, all are fine. तो चलिए आज नंबर सिस्टम का पार्ट फोर डिस्कस करते हैं। तीन क्लासेस इससे पहले आप लोग मेरी देख चुके हैं। आज पार्ट फोर में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि और आगे के क्वेश्चंस किस तरीके से रहते हैं। जैसे कि यूनिट डिजिट का कॉन्सेप्ट बहुत प्यारा है, तो उस कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पर आज डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। चलो, तो जो लास्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन था क्लास का वो ये था हमारे पास। ये क्वेश्चन हम लोग कर चुके थे अभी, ठीक। इस क्वेश्चन से आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन से आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कह रहा है कि एक विभाजन योग में भागफल भाजक का सोलह बटे पांच गुना है। In a division sum the quotient is sixteen by five times of the divisor. तो कह रहा है डिवीजन सम द कोशिएंट, यानी कि भागफल जो है ना, भागफल किसके बराबर है, भाजक का सोलह बटे पांच गुना है। यानी कि कोशिएंट और डिवाइजर में क्या रेशियो आ गया, सिक्सटीन इज टू फाइव का रेशियो आ गया। यानी कि किसी संख्या को हम पांच से अगर डिवाइड कर रहे हैं तो वो सोलह बार जाती है, सोलह बार। और कह रहा है और शेषफल भाजक का चार बटे पांच गुना है, यानी कि जो रिमाइंडर है वो और डिवाइजर में क्या अनुपात दे रखा है, चार अनुपात पांच का। डिवाइजर फाइव है तो रिमाइंडर कितना है, चार दे रखा है, रिमाइंडर कितना है, चार है। तो कंडीशन हो गई अपने पास, सोलह पंजे अस्सी और चार चौरासी, यानी कि जो संख्या है वो पांच से सोलह बार सोलह पंच नंबर जो होगा वो हो जाएगा फाइव इंटू सिक्सटीन और शेषफल को जोड़ दोगे, सोलह पंजे अस्सी और चार चौरासी, चौरासी, ठीक है, चौरासी। तो रिमाइंडर सिक्सटीन, अब रिमाइंडर की वैल्यू यहां पर दे रखी है सिक्सटीन। अब सुनो जरा, रिमाइंडर की वैल्यू सिक्सटीन दे रखी है, अब ध्यान से देखना जरा, रिमाइंडर की वैल्यू सिक्सटीन दे रखी है, गिवन है यहां पर, तो यानी कि चार की वैल्यू सोलह, चार गुना, तो ये भी चार गुना यानी कि चौसठ, और ये भी चार गुना यानी कि बीस। तो जो संख्या होगी ना एक्चुअल में नंबर, वो हो जाएगी बीस गुणा चौसठ प्लस का सोलह, यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आठ और छह दूनी बारह, बारह सौ अस्सी प्लस का सोलह ऐड करोगे तो आंसर आएगा अपने पास बारह सौ छियानवे। कितना आएगा, बारह सौ छियानवे आ जाएगा, बारह सौ छियानवे आंसर आएगा। बहुत ध्यान से चीजों को समझ लेना, यानी कि वो ये सिर्फ इतना सा कहना चाह रहा है कि ये भागफल, देखो ये डिवाइजर आता है यहां पर, ये आता है डिविडेंड और यहां पर आता है कोशिएंट।
यहां पर आता है रिमाइंडर। अब बस ये यहां पर ये कहना चाह रहा है कि अगर रिमाइंडर और इसमें फाइव इज टू फोर का रेशियो है और इसमें और इसमें कितना अनुपात है, सिक्सटीन का रेशियो है। यदि शेषफल सोलह है तो यानी कि चार की वैल्यू सोलह, तो रिमाइंडर सोलह, तो चार गुना, तो ये भी चार गुना यानी कि बीस, और ये भी चार गुना यानी कि चौंसठ। तो मैं ये कह सकता हूं कि संख्या जो हो जाएगी या डिविडेंड जो हो जाएगा बीस गुणा चौंसठ प्लस का सोलह आएगा। बस इतनी सी बात हमें समझनी थी। संख्या किस तरीके से निकलती है इस क्वेश्चन में आप लोग समझ गए होंगे। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की तरफ। तो रिमाइंडर के क्वेश्चन तो मैं आप लोगों को बहुत सारे करा चुका हूं, इसका रिवीजन यहां पर आप लोग बताओ जरा कि क्या इसका आंसर आएगा, ठीक है, क्या इसका आंसर बनेगा। चलो बताओ जरा फटाफट से। x की पावर बाईस प्लस बाईस अगर x प्लस वन से डिवाइड किया जाएगा तो हमसे पूछा गया है कि रिमाइंडर बताओ कि शेषफल कितना मिलेगा। शेषफल तो एक बार ये मान लो कि ये x प्लस वन से पूरा पूरा कट रहा है। अगर ये x प्लस वन से पूरा पूरा कट रहा है तो यानी कि x प्लस वन की वैल्यू जीरो, x प्लस वन इसका एक फैक्टर होगा और फैक्टर है तो जीरो के बराबर, और x की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, माइनस वन। तो x की वैल्यू माइनस वन पुट कर दो इसमें, तो यानी कि माइनस वन की वैल्यू हो जाएगी बाईस एंड प्लस का बाईस, तो वैल्यू कितनी बचेगी, माइनस वन की पावर इवन है तो कितना हो जाएगा वन प्लस ट्वेंटी टू, और यानी कि जो आंसर आएगा वो आएगा हमारे पास तेईस। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर x प्लस वन से x की पावर बाईस प्लस बाईस को आप डिवाइड करोगे तो आपके पास जो वैल्यू आएगी रिमाइंडर में एज ए रिमाइंडर वो आएगी ट्वेंटी थ्री। वो कितनी आएगी, ट्वेंटी थ्री आ जाएगी। क्लियर, ट्वेंटी थ्री आ जाएगी। क्लियर है? तो आज की क्लास का सेकंड क्वेश्चन आप लोगों को यहां पर समझ में आया। इसी के साथ हम लोग थर्ड क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं थर्ड क्या कहना चाह रहा है। जब तिरालीस की पावर तिरालीस प्लस उनतीस की पावर तिरालीस को बहत्तर से विभाजित किया जाता है, किससे, बहत्तर से विभाजित करते हैं, तो शेषफल x आता है, x आता है। तो जब three bracket two x plus nine को पांच से विभाजित करेंगे तो शेषफल कितना आएगा। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि a to the power n plus b to the power n हमेशा ध्यान रखना, हमेशा a प्लस बी से डिवाइड होगा। किससे डिवाइड होगा, a प्लस बी से डिवाइड होगा। और कब, जब n की वैल्यू कितनी दे रखी है, ऑड दे रखी है, ठीक। क्यों? क्योंकि a to the power three plus b to the power three का जो फॉर्मूला होता है उसमें a प्लस बी एक फैक्टर होता है, a प्लस बी एक फैक्टर होता है। तो हमेशा ये किससे डिवाइड होगा, हम ये <clears throat> माइनस आएगा, ए स्क्वायर माइनस का ए बी, और ये हम ए प्लस बी इसका एक फैक्टर है तो हमेशा ये ए प्लस बी से डिवाइड हो जाएगा। तो अगर तिरालीस की पावर तिरालीस प्लस उनतीस की पावर तिरालीस बहत्तर से विभाजित किया जा रहा है, किससे? बहत्तर से, तो हमेशा ध्यान रखना ये तिरालीस प्लस उनतीस से कंप्लीटली डिविजिबल होगा, कंप्लीटली। नौ और तीन बारह का दो और चार और दो छह और एक सात, यानी कि ये पूरा का पूरा गेम बहत्तर का मल्टीपल बनेगा और बहत्तर से डिवाइड होगा। तो 43 टू the power 43 plus उनतीस की पावर 43, ध्यान रखना ये 43 प्लस उनतीस यानी कि बहत्तर से पूरा पूरा कटेगा, और जब बहत्तर से पूरा पूरा कटेगा तो जो रिमाइंडर आएगा वो आएगा अपने पास जीरो। तो जीरो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? वो कह रहा है ना रिमाइंडर कितना आता है, एक्स आता है, तो यहां पर एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो आ गई। तो जब एक्स की वैल्यू जीरो आ गई तो हमसे पूछा गया three into two times of zero plus nine, तो ये तो जीरो ही हो जाएगा। तो नौ तिया सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस को अगर मैं पांच से विभाजित करूंगा तो कितनी बार जाएगा, पांच पंजे पच्चीस, और शेषफल कितना बचेगा, दो बचेगा। तो मैं कह सकता हूं कि शेषफल कितना बचेगा, दो बचेगा। शेषफल कितना बचेगा, दो बचेगा। बोलो हाँ या ना? क्लियर? यहां तक चीज क्लियर? चलो फोर्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक संख्या को जब उनतालीस से विभाजित किया जाता है, थर्टी नाइन से, तो शेषफल इक्कीस आता है। यदि इस संख्या में दस को जोड़ा जाता है और इसे तेरह से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या होगा, यह हमें बताना है। मैं आप लोगों को पहले भी कई बार ये वाली चीज बता चुका हूं इसी की सीरीज में, पहले क्वेश्चन जो अभी कराए हैं, कि अगर डिवाइजर वन यानी कि पहला वाला जो भाजक है अपने पास, अगर वो दूसरे वाले भाजक से डिवाइजर टू से पूरा पूरा कट जाए, तो ऐसी कंडीशन में पहला वाला भाजक दूसरे वाले भाजक से अगर पूरा पूरा कट जाए तो ऐसी कंडीशन में जो हमारा पहला वाला रिमाइंडर है उसी को हम संख्या मान लेते हैं। तो पहला वाला भाजक क्या है? पहला वाला भाजक है उनतालीस, क्योंकि पहले हम उनतालीस से भाग दे रहे हैं और फिर किससे भाग दे रहे हैं? तेरह से भाग दे रहे हैं। तो पहला वाला भाजक तो तेरह दूसरे वाले भाजक से पूरा पूरा कट जा रहा है। ऐसी कंडीशन में जो पहला वाला शेषफल है ना इक्कीस, उसी को संख्या मान लिया जाएगा। तो यानी कि संख्या कितनी आ गई अपने पास? इक्कीस आ गई।
अब ये कह रहा है कि यदि इस संख्या में 10 जोड़ दिया जाए तो 21 में जैसे ही हम 10 जोड़ेंगे तो वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास? 31 आ जाएगी। और 31 को अगर किससे विभाजित करना है? तेरह से विभाजित करना है, तेरह से, तो तेरह से भाग दे लो, तेरह दूनी छब्बीस, कितना बचेगा? चार एक बचेगा और एक पांच बचेगा। तो यानी कि हमारे पास जो नया रिमाइंडर आएगा are to, उसकी वैल्यू आ जाएगी पांच। Are to की वैल्यू कितनी आ जाएगी? पांच आ जाएगी। Are to की वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास? Are to की जो वैल्यू आएगी वो अपने पास फाइव आ जाएगी। Are to की वैल्यू अपने पास पांच आ जाएगी। क्लियर यहां तक चीजें? चलो इसी सीरीज में आगे की तरफ देखते हैं कि फोर्थ हो गया अपने पास, फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है। What is the remainder when x equals to 29 into 37 into 42 into 65 into 73 into 57 is divided by 45? कह रहा है कि शेषफल क्या आएगा अगर मैं उनतीस गुणा सैंतीस गुणा बयालीस गुणा पैंसठ गुणा तिहत्तर गुणा सत्तावन को 45 से विभाजित करूं। 45 से विभाजित। सेम टाइप क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा चुका हूं। देखो उनतीस को एज it is लिख लोगे, सैंतीस को ब्रेक नहीं कर सकते एज it is लिखोगे, बयालीस को लिखोगे आप दो गुणा तीन छह गुणा सात ये लिखोगे, पैंसठ को आप तेरह गुणा पांच लिखोगे, फिर तिहत्तर को एज it is लिखोगे, तिहत्तर और सत्तावन को उन्नीस गुणा तीन लिख लोगे। कितना लिख लोगे? उन्नीस गुणा तीन। और इसको किससे डिवाइड करना है? इसको किससे डिवाइड करना है दोस्तों? इसको जो डिवाइड करना है आपको, वो डिवाइड करना है 45 से। 45 से। अब देखो ऊपर 45 अगर मिल गया तो मैं ये कह सकता हूं कि पूरा पूरा कट जाएगा। देखो तीन पंजे पंद्रह और तिया पैंतालीस, यानी कि सॉरी वेरी सॉरी, तीन पंजे पंद्रह और तिया पैंतालीस, ये एक तीन है, ये एक पांच है और ये एक तीन है, तो पांच तिया पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस से पूरा का पूरा पैंतालीस कट जाएगा, यानी कि ऊपर वाली वैल्यू नीचे वाली वैल्यू से पूरी पूरी कटेगी। और जब पूरी पूरी कटेगी तो रिमाइंडर कितना आएगा मेरे भाई? रिमाइंडर आएगा जीरो, यानी कि अपने पास इसका आंसर आ जाएगा जीरो। अपने पास इसका आंसर कितना आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। तो ये आप की क्लास का आपका इसका सीरीज का फिफ्थ क्वेश्चन था। चलो इसी सीरीज में आगे बढ़ते हैं। एक संख्या को 11 से विभाजित करने पर शेषफल 5 आता है। एक संख्या को 11 से विभाजित करने पर शेषफल कितना आ रहा है? 5 आ रहा है। कोई बात नहीं, यदि उसी संख्या को 8 से गुणा किया जाए और इसमें 3 जोड़ा जाता है तब 11 से विभाजित करने पर शेषफल क्या आएगा, यह पूछा जा रहा है। घबराना तो है ही नहीं, अब आप तो गेम में बहुत आगे बढ़ चुके हैं। मैंने पहले ही बताया था कि पहला वाला भाजक, पहला वाला भाजक अगर दूसरे वाले भाजक से पूरा पूरा विभाजित हो जाता है, यानी कि ये इससे पूरा पूरा विभाजित हो जा रहा है। अगर पहला भाजक दूसरे वाले भाजक से पूरा पूरा विभाजित हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में यानी कि डिवाइजर वन, ध्यान से चीजों को समझना, divisor one is completely divisible by divisor two, divisor two, तो ऐसी कंडीशन में जो पहला वाला रिमाइंडर है उसी को हम संख्या मान लेंगे। तो शेषफल कितना आ रहा है? पांच, तो संख्या कितनी हो गई? पांच, यानी कि यह पता चल गया कि वो संख्या पांच है। अब कह रहा है कि उस संख्या को आठ से गुणा करें, यानी कि पांच को आठ से गुणा करोगे तो कितना मिलेगा? चालीस। फिर इसमें तीन जोड़ा जाए, यानी कि अब फाइनल रिजल्ट कितना आ गया? तैंतालीस। तो अगर इस तैंतालीस को ग्यारह से विभाजित करोगे तो ग्यारह तिया तैंतीस और शेषफल कितना बचेगा अपने पास? दस बचेगा। कितना बचेगा? दस, जो कि सेकंड आंसर में दिखाई दे रहा है, सेकंड ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। क्लियर? यहां तक चीजें क्लियर है सभी लोगों का? यहां तक चीजें क्लियर? चलो अब ये सिक्स्थ क्वेश्चन था अपने पास आज की सीरीज का। अब आगे चलते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं कि सेवेंथ क्या कहना चाहता है। दोस्तों बहुत ध्यान से देखना कि तेरह की पावर दो हज़ार एक सौ चौंतीस को अगर आप चौदह से विभाजित करेंगे तो शेषफल कितना मिलेगा, शेषफल कितना मिलेगा, इसको जरा देखना है, शेषफल कितना मिलेगा। तो जरा तेरह को मैं क्या लिख सकता हूं, तेरह को लिख सकता हूं मैं चौदह माइनस एक है तो तेरह ही है, और इसकी पावर कितनी दे रखी है? इक्कीस चौंतीस, तो इसकी वैल्यू भी कितनी हो जाएगी? इक्कीस चौंतीस। और इसको किससे विभाजित कर रहे हैं? चौदह से विभाजित ही कर रहे हैं, तो चौदह तो चौदह कैंसिल हो जाएगा पूरा। और मैंने बताया था कि आप लोगों को ये बचेगा माइनस वन की power two one three four upon fourteen. One की पावर इवन है, वन की पावर अगर इवन है अपने पास, कैसे माइनस वन की पावर इवन है तो मिलेगा वन, तो ये हो जाएगा वन अपॉन फोर्टीन। तो मैं ये कह सकता हूं कि रिमाइंडर जो मिलेगा वो कितना मिलेगा? वन मिलेगा। रिमाइंडर कितना मिलेगा? वन मिलेगा। ध्यान से समझ लेना, यानी कि ऊपर एक बच रहा है, पहाड़ा नहीं जा सकता, पहाड़ा नहीं जा सकता उसमें। आंसर कितना आ जाएगा अपने पास? आंसर आ जाएगा अपने पास, आंसर आ जाएगा अपने पास वन। गॉट it? Answer आ जाएगा अपने पास वन। यहां तक चीजें क्लियर? यहां तक तो सभी लोगों को समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट, अब हम लोग यूनिट डिजिट के कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ गए हैं। अब हम लोग यूनिट डिजिट के कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ रहे हैं। बहुत ध्यान से चीजों को देखना। अब हम लोग इकाई के अंक की तरफ बढ़ रहे हैं, इकाई का अंक, यूनिट डिजिट, इकाई का अंक की तरफ बढ़ रहे हैं। अब इस सेशन में हम लोग इकाई के अंक का गेम देखेंगे कि इकाई के अंक को लेकर एसएससी, रेलवे और जितने भी अपने वनडे एग्जाम है उन सभी में किस किस तरीके के प्रश्न बनते हैं यूनिट डिजिट को लेकर।
तो कह रहा है कि 67 टू the power 32 में इकाई का अंक क्या होगा। अब बहुत ध्यान से आगे तो बढ़ेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले कॉन्सेप्ट सीखेंगे कि कॉन्सेप्ट क्या है, है ना। कॉन्सेप्ट सीखते हैं कि कॉन्सेप्ट है क्या। अब जरा ध्यान से सारे लोग देखना, इकाई के अंक का कॉन्सेप्ट है क्या। यूनिट डिजिट, बस एक ही चीज आप लोगों को सिखाऊंगा, उसको जरा ध्यान से देख लेना। वन है तो वन की अगर आप कोई सी भी पावर करोगे, कुछ भी पावर कर लो, तो आपको यूनिट डिजिट जो मिलेगी ना, इकाई का जो अंक मिलेगा इसके एक्सपेंशन में, वो कितना मिलेगा, वन मिलेगा। ऐसे ही फाइव की अगर आप कोई सी भी पावर कर लो तो आपको फाइव मिलेगा। ये बात भी आप अपने माइंड में सेट कर लो। ऐसे ही अगर आप सिक्स की कोई सी भी पावर करोगे तो आपको इकाई का अंक सिक्स मिलेगा। इकाई का अंक क्या मिलेगा, सिक्स मिलेगा। और ऐसे ही आप जीरो की कोई सी भी पावर करोगे, जीरो की कोई सी भी पावर करने का मतलब है, जैसे सपोज हमने नंबर ले लिया 120 और इसकी कोई सी भी पावर कर लूं, माना 47 कर दी, तो लास्ट में क्या है, जीरो। तो इससे मतलब है जीरो की अगर कोई सी भी पावर करूंगा तो लास्ट में क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। ये चार चीजें हमारे पास फिक्स हैं दोस्तों, ये चार चीजें हमारे पास फिक्स हैं कि अगर किसी भी संख्या जिसके अंत में एक आ रहा है उसकी कोई सी भी पावर करूंगा तो उसका इकाई का अंक एक मिलेगा। कोई सी भी ऐसी संख्या जिसके अंत में पांच आ रहा है उसकी कोई सी भी कितनी भी पावर कर लूंगा तो उसके अंतिम में इकाई का जो अंक आएगा एक्सपेंशन में वो हमें पांच मिलेगा। और कोई सी भी संख्या जिसके लास्ट में छह आ रहा है और उसकी को, कोई सी भी पावर कर लूं तो उसके एक्सपेंशन में अंत में छह मिलेगा। और कोई सी भी ऐसी संख्या जिसके अंत में जीरो आ रहा है और कोई सी भी पावर कर लूं तो उसके एक्सपेंशन में जीरो मिल जाएगा। तो ये चार चीजें तो फिक्स हो गई, यानी कि एक, पांच, छह और जीरो। ये तो एक पांच छह जीरो पर एक पांच छह जीरो ही दे देंगे हमें, ठीक है। नंबर एक बात, नंबर एक बात। अब नंबर दो बात, यहां से इसके अलावा कौन कौन से रह गए, दो रह गया, तीन रह गया, चार रह गया, पांच आ गया, छह रह, सात रह गया, आठ रह गया और नौ रह गया, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अब मैंने उठाया सिर्फ चार को, मैंने उठाया सिर्फ चार को, बहुत ध्यान से चीजों को समझना, सिर्फ चार को उठाया है, ठीक है। अब सिर्फ चार को उठाया तो ध्यान रखना, चार की पावर एक कितना मिलेगा, चार, चार की पावर दो कितना मिलेगा, सोलह। तो इकाई का अंक कितना आ रहा है, छह।
चार की पावर तीन कितना आएगा? चौसठ। तो इकाई का अंक कितना आ रहा है? चार। और चार की पावर चार, इकाई का अंक कितना आ रहा है? चार की पावर चार होता है दो सौ छप्पन, कितना आएगा? छह। तो यहाँ पर चार, छह चार, छह रिपीट हो गया। चार के बाद छह, फिर छह के बाद चार, फिर चार के बाद छह। तो यानी कि यहाँ से रिज़ल्ट ये मिला कि फोर की पावर अगर ऑड है तो हमें इकाई का अंक चार मिलेगा, और चार की पावर अगर इवन है तो हमें इकाई का अंक कितना मिल जाएगा? छह मिल जाएगा। तो चार पे चार पे रिज़ल्ट ये मिला कि फोर की पावर ऑड किसके इक्वल आएगा? चार के इक्वल, और फोर की पावर इवन, फोर की पावर इवन किसके इक्वल आएगा? छह के इक्वल आ जाएगा। किसके इक्वल आएगा? छह के इक्वल आएगा। एक तरीका ये आ गया अपने पास, एक चीज ये फिक्स हो गई। अब आगे का गेम समझना है, इसी में, इसी में आगे का गेम समझना है। गेम ये कहता है, अब तुम एक लॉजिक समझना, दो की पावर एक किसके बराबर होता है? आप कहोगे दो के। दो की पावर दो किसके बराबर होता है? चार के। दो की पावर तीन किसके बराबर होता है? आठ के। दो की पावर चार किसके बराबर होता है? सोलह के। दो की पावर पाँच किसके बराबर होता है? बत्तीस के। दो की पावर छह किसके बराबर होता है? चौसठ के। दो की पावर सात किसके बराबर होता है? एक सौ अट्ठाईस के। दो की पावर आठ किसके बराबर होता है? दो सौ छप्पन के। फिर दो की पावर नौ किसके बराबर होता है? पांच सौ बारह के। यही आएगा ना, दो सौ छप्पन दूनी पांच सौ बारह, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ठीक है, यही आएगा ना अपने पास, <clears throat> हाँ या ना। अब दो की पावर दस किसके बराबर होता है? लिख लेता हूं ना, दो की पावर दस किसके बराबर होता है? एक हजार चौबीस के। दो की पावर ग्यारह किसके बराबर होता है? दो हजार अड़तालीस के, ठीक है। दो की पावर बारह किसके बराबर होता है? चार हजार छियानवे के। ऐसे ही चलता चला जाता है। अब तुम जरा दिमाग लगाना, चार चार में ब्रेक कर लो इसको, और इकाई के अंक देखो, इकाई के अंक दो चार छह आठ छह, दो चार आठ छह, दो चार आठ छह, यानी कि चार चार पे जैसे ही मैंने ब्रेक कर दिया इकाई के अंक रिपीट होना शुरू हो गए, इकाई के अंक रिपीट होना शुरू हो गए। तो बस यही इस, इस कॉन्सेप्ट को अपने दिमाग में रखना और अब क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है। तो कह रहा है कि 67 टू the power 32 में इकाई का अंक क्या होगा यह बताना है। तो सबसे पहले तो हमें यही देखना है कि हमें लिखना है 67 टू the power 32।
तो जब इकाई के अंक की बात हो रही है तो सिर्फ इकाई का अंक ले लो यहां पर सात, तो यानी कि सात की पावर बत्तीस। आप सिर्फ ऐसे लिखोगे, कुछ नहीं करना, सिर्फ इकाई का अंक लेना है, बस इतना करना है अभी। फिर गेम क्या करना है कि जो भी हमारे पास पावर है, जो भी हमारे पास पावर है उस पावर को चार से डिवाइड करके रिमाइंडर फाइंड करो कि रिमाइंडर कितना आ रहा है। तो पावर कितनी है, बत्तीस। बत्तीस को चार से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना आएगा आपके पास, जीरो। और जब कभी भी जीरो रिमाइंडर आ जाए तो उसे चार के इक्वल मान लो। ये इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से समझ लेना। जब कभी भी रिमाइंडर जीरो आ जाए तो उसे चार के इक्वल मान लो और इस रिमाइंडर को पावर बना दो। क्या बनाना है दोस्तों, इस रिमाइंडर को पावर बना दो, इस रिमाइंडर को पावर बना दो। तो यानी कि ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, सात की पावर चार। ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, सात की पावर चार। जो भी इस पावर को चार से डिवाइड करके जो भी रिमाइंडर बना मिला उसको पावर बना दो फिर से। तो रिमाइंडर मिला है जीरो, क्योंकि बत्तीस तो चार से पूरा पूरा कट जाएगा। तो ऐसी कंडीशन में जब जीरो रिमाइंडर मिले या संख्या पूरी पूरी चार से कट जाए तो पावर को चार बना दो। सात की पावर चार का मतलब होगा सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात, इसका मतलब हो जाएगा फोर्टी नाइन और इसका भी मतलब हो जाएगा फोर्टी नाइन। ठीक है, तो नाइन नाइन जा टू फोर जीरो वन होता है ना इसका, फोर्टी नाइन का स्क्वायर। तो ये लास्ट में कितना मिलेगा, वन मिलेगा। लास्ट में कितना मिलेगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन। तो इकाई का अंक, सिर्फ इकाई का अंक चाहिए, तो आंसर आ जाएगा हमारे पास एक। आंसर आ जाएगा हमारे पास एक, यानी कि हमारा करेक्ट आंसर कितना आएगा, एक आएगा। क्लियर है, यहां तक चीजें समझ में आई होंगी। ठीक है, यूनिट डिजिट का पहला ही क्वेश्चन है। अब जरा अगला question, find the unit place of three six seven four into eight five nine six plus five six nine nine into one five eight nine. इसमें इकाई, इसके प्रोडक्ट में इकाई का अंक कितना होगा ये हमें बताना है। तो मैंने अभी आप लोगों को बताया कि जब इकाई के अंक की बात होगी मेरे भाई तो सिर्फ इकाई का अंक ले लो, बाकी कुछ नहीं लेना आपको। देखो यहां पर कितना दिखाई दे रहा है, चार दिखाई दे रहा है। यहां पर कितना दिखाई दे रहा है, छह दिखाई दे रहा है। यहां पर कितना दिखाई दे रहा है, नौ दिखाई दे रहा है। और यहां पर कितना दिखाई दे रहा है, नौ दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब ये बात ध्यान रखना कि बी बोर्ड मास के <clears throat> बी बोर्ड मास के रूल का रूल को फॉलो जरूर कर लेना, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन में। तो देखो ये बीच में जो साइन है ना, ये प्लस का साइन दिया गया है, तो जब बीच में प्लस का साइन दिया गया और उससे पहले मल्टीप्लाई दिया गया, ये रहा मल्टीप्लाई, ये रहा मल्टीप्लाई, तो हम पहले तो मल्टीप्लाई करेंगे ना, बाद में करेंगे प्लस, तो यानी कि इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा छह चौक चौबीस, तो यहां से कितना मिलेगा, मल्टीप्लाई करूंगा तो चौबीस, तो यूनिट प्लेस पर क्या मिलेगा, चार।
ऐसे यहां से कितना मिलेगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन, कितना मिलेगा प्रोडक्ट करोगे तो एट्टी वन। तो इकाई के अंक पर यूनिट प्लेस पर क्या मिलेगा, एक मिलेगा। और इनके बीच में जो ऑपरेशन है वो बना दोगे तो चार और एक मिलके क्या बनाएंगे, पांच। तो आंसर हमारा कितना आएगा, पांच आएगा। जल्दबाजी में सबका मल्टीप्लाई मत कर देना, क्योंकि अगर मल्टीप्लाई कर दिया तो समझ लेना गेम खत्म, कुछ नहीं बचने वाला फिर। क्लियर है यहां तक चीजें? तो ऐसे क्वेश्चन को करते समय ऑपरेशन को ध्यान में रखना होता है। What is the digit at unit place of the product? तो कह रहा है कि पांच की पावर इकतालीस गुणा सात की पावर सिक्स नाइन गुणा तीन की पावर फिफ्टी सेवन में। अब यहां पर यह कह रहा है कि इसके गुणनफल में इकाई का अंक कौन सा होगा, यूनिट प्लेस पर कौन सा डिजिट आएगा। आप एक बात समझना, कॉन्सेप्ट ये कहता है कि इसका अगर मैं एक्सपेंशन करूंगा तो इसके एक्सपेंशन में इकाई का अंक पांच आएगा, ये बात तो फिक्स है अपने पास, क्या है, फिक्स है। और पांच का जब मैं किसी भी इवन नंबर से गुणा करूंगा तो मुझे इकाई का अंक जीरो मिलेगा, क्योंकि पांच का अगर मैं दो से, चार से, छह से, आठ से, बारह से, चौदह से, सोलह से, अठारह से, किसी से भी अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे इकाई का अंक कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। और यहीं पर अगर मैं किसी भी पांच की ऑड नंबर से मल्टीप्लाई कर दूं, यानी कि विषम संख्या से मल्टीप्लाई कर दूं, तो इकाई का अंक पांच मिलेगा। तो सात की पावर कितनी भी कर लूंगा मैं तो मिलेगा तो यहां से ऑड, मिलेगा तो यहां से ऑड ही, इवन तो मिल नहीं जाएगा। और यहां पर भी तीन की पावर 57 कर लूंगा तब भी मुझे क्या मिलेगा, ऑड ही मिलेगा। बोलो हां या ना, ऑड ही मिलेगा। अब इस बात को थोड़ा सा दिमाग में, इस बात को थोड़ा सा दिमाग में, है ना, फिट करना, सोचना कि जो मैंने बोला है, सोचना कि जो मैंने बोला है। तो यहां से पांच का अगर मैं ऑड के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो दोस्तों ऑड के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना मिलेगा मुझे, पांच ही मिलेगा, पांच ही मिलेगा। आंसर हो जाएगा अपने पास सेकंड वन, आंसर हो जाएगा अपने पास सेकंड वन, आंसर हो जाएगा सेकंड वन। इसी में आगे find the unit digit और in the given factor three four five one to the power fifty one into five three one to the power forty three. इसमें इकाई का अंक बताना है। अब खुद देखो जरा, थ्री फोर फाइव वन की पावर फिफ्टी वन दे रखी है, तो हमें तो सिर्फ इकाई के अंक से मतलब है। और अभी हमने देखा है कि एक की पावर कुछ भी कर लो तो इकाई का अंक तो एक ही आएगा। ऐसे यहां पर एक की पावर कुछ भी कर लो इकाई का अंक एक आएगा, और एक का जब एक से गुणा करूंगा तो कितना आएगा, एक ही मिलेगा। तो यहां पर तो आंसर एक ही आएगा अपने पास। तो यहां पर जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, एक आएगा। यानी कि सी हमारे पास करेक्ट आंसर है। और सी जो दिया गया है वो सेकंड ऑप्शन में है, सी जो दिया गया है वो सेकंड ऑप्शन में है, यानी कि सेकंड हमारा करेक्ट आंसर है। बहुत शानदार प्यारा क्वेश्चन है, समझ सकते हो। इसी के साथ आगे।
64 to the power 128 to the power 256 का इकाई का अंक क्या होगा? ये लॉजिकल क्वेश्चन है, रटने से काम नहीं चलेगा दोस्तों, लॉजिकल क्वेश्चन है ये। अगर इसका लॉजिक क्लियर है तब तो आप कर सकते थे, और अगर लॉजिक ही क्लियर नहीं है तब तो ये समझ लो कि फिर कोई नहीं करा सकता तुमसे क्वेश्चन। तुम जितना मर्जी चाहे उतना दिमाग लगा लो राजा, इसको, इसको तो कर ही नहीं पाओगे। आप ये देखो कि 64 टू the power 128 to the power 256 है, कितनी है? 256। तो पावर एक्चुअल में है कैसी? पावर इवन है। अरे बोलो हाँ या ना, पावर कैसी है? इवन दे रखी है। पावर अपने पास कैसी दे रखी है? इवन की भी पावर इवन ही दे रखी है। जब इवन ही दे रखी है तो हमें पता है कि 4 की पावर जो ऑड होती है तो उस पर हमें 4 मिलता है, और 4 की पावर अगर हमारे पास इवन आ जाए तो उस पर हमें 6 मिलता है। तो मुझे बताओ कि 4 की पावर इवन दे रखी है तो इकाई का अंक 6 ही तो बनेगा। इकाई का अंक 6 बनेगा या नहीं बनेगा? इतनी कहानी बताओ जरा। यहां तक सभी लोगों को समझ में आ गया? तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इकाई के अंक वाले क्वेश्चन तो समझ लो कि गलत होंगे ही नहीं। इसमें, इस प्रोडक्ट में इकाई के स्थान पर कौन सा अंक आएगा, और बिना, मैं समझ रहा हूं कि आप ऐसे ही बता दो बस फटाफट से, विद इन सेकेंड्स में बताइए जरा, फास्ट एकदम, फास्ट एकदम, बिल्कुल शानदार। सभी लोगों का इतना आ रहा है? अरे कमेंट्स वमेंट्स की बातें छोड़ो, इधर ध्यान से पढ़ लो। देखो 61 into 62 into 63 into 64 into 65, भाई यहीं पे रुक जाओ, इंटू 69। अब ये देखो कि ये जो 5 है ना, ये किसी भी सम संख्या से गुणा करके 0 बना देगा। ये 5 किसी भी सम संख्या से गुणा करके क्या बना देगा? 0 बना देगा। तो आप खुद देखो कि इसके प्रोडक्ट में जो आखिरी का अंक आएगा यानी कि इकाई का अंक आएगा वो कितना आ जाएगा अपने पास दोस्तों, वो कितना आ जाएगा अपने पास? 0 आएगा। कितना आएगा अपने पास? 0 आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 0 आ जाएगा। Next, find the unit digit of that one plus that one. इसके प्रोडक्ट में 0 इकाई के अंक पर क्या आएगा ये बताना है। चलो भाई फटाफट से, 101 गुणा 82 का स्क्वायर प्लस 102 का स्क्वायर। देखो इसका मल्टीप्लाई करोगे तो 2 आ जाएगा और 2 का स्क्वायर करोगे तो 4 आएगा, फिर इस 2 का स्क्वायर करोगे तब भी 4 आएगा। तो 4 और 4 जब जोड़ोगे तो कितना आएगा अपने पास? 8 आ जाएगा। क्या था इसमें मुझे बताओ जरा, सभी लोग तो कर सकते थे इसको आसानी से। 8 यूनिट डिजिट का प्यारा कॉन्सेप्ट, प्यारा कॉन्सेप्ट आज आप लोगों के सामने है।
Next, 729 to the power one third into 729 to the power half का इकाई का अंक बताना है। अगर मैं कहता हूं कि x की पावर एक बटे तीन, तो इसका मतलब होता है cube root x, cube root x, ध्यान रखना इस बात को। तो अगर सात सौ उनतीस की पावर एक बटे तीन है, सात सौ उनतीस की पावर एक बटे तीन है, तो इस बात का मतलब हो जाएगा क्यूब रूट सात सौ उनतीस, और ये किसके बराबर हो जाएगा, नाइन के इक्वल हो जाएगा। किसके, नाइन के। और सात सौ उनतीस की पावर अगर एक बटे दो है तो ये वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, अंडर रूट सात सौ उनतीस। और सात सौ उनतीस किसका स्क्वायर होता है दोस्तों, सत्ताईस का स्क्वायर होता है। तो वो कह रहा है कि नाइन इंटू ट्वेंटी सेवन, अब बताओ इकाई का अंक क्या आएगा, तो नौ सत्ते तिरसठ, तो यानी कि इकाई का अंक आएगा नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। तो इकाई का यूनिट प्लेस पर जो डिजिट मिलेगा वो मिलेगा तीन, यानी कि चौथा करेक्ट आंसर है, तीन मिल जाएगा। तो यहां पर आप लोग समझ पा रहे हैं कि गेम किस तरीके का है, हाँ या ना, क्लियर है? अब चलो आगे की तरफ देख लेते हैं। <clears throat> यहां तक, यहां तक बात समझ में आई यूनिट डिजिट को लेकर, क्लियर है? तो फिर से मैं एक बार आप लोगों को यूनिट डिजिट का जो गेम है उसको मैं बता देता हूं कि यूनिट डिजिट है क्या, जिससे कि आप लोग चीजों को फिर से रिपीट कर पाओ। मेरी बात ध्यान से समझ लेना, किसी भी एक्सपेंशन में इकाई का अंक जो है वो आप लोगों के लॉजिक पे डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे तरीके से चीजों को कर रहे हो। ऑपरेशन का हमेशा ध्यान रखना, एक ही गेम है कि जो भी पावर दे रखी है उस पावर को चार से डिवाइड कर लो, जो भी पावर दे रखी है उस पावर को चार से डिवाइड कर लो, और जो भी रिमाइंडर आए उसको ही नई पावर बना दो। उसको क्या बना दो, न्यू पावर बना दो, न्यू पावर। तो रिमाइंडर क्या क्या आ सकते हैं, एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है और जीरो। तो जब कभी भी जीरो आ जाए तो उसे चार के बराबर रख दिया जाएगा, चार के बराबर रख दिया जाएगा। अभी इस पर और भी क्वेश्चंस आप लोगों को कराऊंगा यूनिट डिजिट को लेकर और नंबर ऑफ जीरोस को लेकर, ठीक है, नंबर सिस्टम के, जिससे कि आप लोगों का कॉन्सेप्ट्स और भी बढ़िया तरीके से क्लियर हो जाए। मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care, love you guys. और हाँ, थोड़ा त्योहार तो मना रहे हो मगर त्योहार का महत्व भी समझते चलो। कोई भी त्योहार हो जीवन में, चाहे होली हो, दिवाली हो, हर दिन होली है, हर दिन दिवाली है दोस्तों। क्लास कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। स्पीड थोड़ी कम रखता हूं तो जिन बच्चों को थोड़े कॉन्सेप्ट पहले से पता है या अच्छी स्पीड में सुन सकते हैं वो इस वीडियो को वन पॉइंट टू फाइव, अ, की स्पीड पे करके भी सुन सकते हैं, ठीक है। चलिए अपना अपने परिवार का ध्यान रखिए। Bye bye, take care and love you guys.